वारेन बफिट और चार्ली मंगर के कॉर्डेंग, ट्रेडिंग करना वैसे ही है, जैसे किसी यंग्स्टर को खतनाक ड्रग, हैरून की आदत पढ़ गई हूँ. लेकिन क्या होगा अगर आपको पता चले, कि आपका एक ट्रेडर फ्रेंड, 15-20% एन्नुल रिटर्न लेने के बजाए, साल का 66% रिटर्न ले रहा है, यानि आपके गुरू, वारेन बफिट से भी आल्मोस्ट ट्रिपल, तो आपको कैसा फिल होगा? कहीं लोगों को 66% रिटर्न का मतलब समझ नहीं आता, तो ये 66% रिटर्न का मतलब है, कि अगर आपके फ्रेंड को वारेन बफिट के तरह, 70 साल मिल जाए कंपाउंडिंग के लिए, तो उसकी नेट वर्थ होगी 63 कुिंटेलियन, 900 कॉड्रेलियन, 781 क्रेलियन, 780 बिलियन, 7 68,000 डॉलर्ज, लगता है अब हम सब को समझ आ गया होगा, 66% रिटर्न की ताकत, आइनो आप बोलेंगे कि ऐसा हो ही नहीं सकता, वारेन बफिट से जादा रिटर्न इंपॉसिबल है, ये तो बस एक स्टोरी है, लेकिन ये रियल स्टोरी है, और इस इंसान ने सिर्फ एक सा सालों तक 66% का रिटर्न पाया है, और इन शक्स का नाम है Jim Simons, तो ये वीडियो बहुत इंट्रेसिंग होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम देखेंगे कि Jim Simons कौन है, और most importantly ये देखेंगे, कि जब Warren Buffett और Charlie Mangar से पूछा गया, कि हंजी अब बताओ, आप तो बोलते कि ट्रेडिंग बखवास है, तो Jim Simons का रिटर्न आप लोगों से इतना ज्यादा क्यों है, वो भी 30 सालों तक, तो इस पर Warren Buffett और Charlie Mangar ने क्या जवाब दिया होगा? Warren Buffett की स्टोरी के बारे में तो हम सब जानते हैं, कि 14 साल की उम्र से ही उन्होंने इंवेस्टिंग शुरू कर दे थी, 1000 ways to make 1000 dollars पड़ी थी, the intelligent investor पड़ी थी, और तब जाके, काफी सालों के बाद, slow and steady formula से वो extremely successful होए, लेकिन क्या Jim Simons के बार में आपको पता है? ये सिर्फ finance मे ही अच्छे नहीं हैं, बलकि ये Harvard में एक match professor भी थे, और even Soviet spy भी रहे हैं, यानि एक जासूस की तरह, इन्होंने court break भी किये हैं, तो Jim Simons पैता होए थे 1938 में, एक middle class American Jewish family में, Jim Simons को बचपन से ही match से बहुत प्यार हो गया था, जब Jim Simons सिर्फ 3 साल के थे, तो उनके parents ने देखा कुछ और ही plans थे, इसलिए उन्होंने MIT में mathematics पढ़ने के लिए admission ले ली, शुरू में उन्हें काफी दिखते आई, और बहुत test में वो fail भी होए, लेकिन finally summers की छुटियों में, उन्होंने पूरा time complex series के questions solve करने में लगा दिया, और उनका mathematics की तरफ, interest और बढ़ गया, जिम के teachers बोलते हैं कि जादातर जिम campus में लेटे होए पाए जाते थे, और आँखे बंद करके, कोई ना कोई math की equation के बारे में सोच रहे होते थे, अपने college के time में ही उन्हें पता चल गया था कि वो इसी type की life चाते हैं, जहां उन्हें अपनी जिंदगी में math और coffee चाहिए bus, MIT से पढ़ने के बाद, Berkeley University में जिम ने दो ही सालों में PhD कंप्रीट कर ली, और Harvard University में उन्होंने अपनी पहली job स्टार्ट करी, as a math teacher, as a professor वो बहुत ही casual रहते थे, इतने casual की कभी वो socks भी नहीं पहनते थे, कुछ सालों के बाद Jim Simons टीचिंग से बोर हो गए, क्योंकि सब चरदो और बाकी कलीक से गपे मा दो, Jim Simons को कोई challenging job चाहिए थी, ताकि वो अपना talent यूज कर पाए, और 1964 में उन्हें वो opportunity मिली, जिसका उन्हें इंतजार था, IDA यानि Institute Defense Analysis ने उन्हें job दे दी, ये एक बहुत ही sophisticated government organization थी, जो country के top mathematician को hire करती थी, ताकि वो Soviet यानि पास्ट र इसलिए उन्होंने Jim Simons जैसे mathematicians को hire किया था, जिनके पास बेशक code cracking का कोई experience ना हो, लेकिन उनके पास fresh ideas और maths की skills हो, यहाँ पर Jim Simons ने ultra fast code breaking algorithm बनाया, जिससे Soviet के कई codes crack हो गए, और Jim Simons आईए में बहुत famous हो गए, इसके बास Simons का interest finance और trading की दुनिया में बढ़ने लगा, शे एक interview में बोल दिया था कि उन्हें वेतनाम बहुत पसंद नहीं है, और जो कि उनके boss के views के खिलाफ था, चालिस की age में Jim Simons ने अपना पहला hedge fund खोला, जिसका नाम था money matrix, जिसका काम था कि वो match को use करके share market के patterns को समझ सके, इसके लिए उन्होंने अपने past idea colleague Leonard Baum को अपनी team में include कर लिया, Baum भी Jim Simons की तरह बहुत बड़े mathematician थे, और इससे पहले Baum एक famous, Baum Welsh algorithm बना चुके थे, और ये algorithm बाद में Simons के hedge fund का एक बड़ा हिस्सा बना, इस algorithm को हम कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं, कि ये algorithm अगर हम cricket में apply करते हैं, और अगर इस algorithm को cricket के कोई rules भी नहीं पता, फिर ये काफी अच्छी probability से बता सकता है कि cricketer की next move क्या होगी, उसके patterns को समझ के, Jim Simons जानते थे कि ये algorithm वो financial market में भी use कर सकते हैं, इस algorithm को use करके दोनों Jim और Baum ने काफी पैसे अपने hedge fund से कमाए, एक बार उनके साथ बहुत ही interesting case हुआ, Baum और Jim एक बार बीच में relax हो रहे थे, और इनके algorithm ने predict किया कि British pound की value आज रात increase होने वाली है, और ये दोनों swim suit में ही भाग कि अपने office आए, और बहुत से British pounds खरीद लिये, और जैसा algorithm ने predict किया था, British pound की value बढ़ गई और दोनोंने काफी पैसे कमाए, interesting बात ये थे कि दोनों को कोई भी British policy के बारे में नहीं पता था, और नहीं उनके पास कोई reason था कि क्यों British pound की value increase होने वाली है, बस algorithm की prediction से ही उन्होंने ये decision ले लिया था, इसके बाद बॉमर जिम साइमन्स ने और अच्छे mathematicians की team बनाई, और एक फंट कोला लिम्रॉय नाम से, इस team ने नए prediction algorithms बनाए, लेकिन इन algorithms में कुछ कमिया थी, for example एक बार इस algorithm ने predict किया था कि gold का price बढ़ेगा, इसलिए इन्होंने बहुत सारा पैसा gold में लगा दिया, और gold का price बढ़ा भी, लेकिन ये algorithm सारा gold sell नहीं कर पाया, और इसके बाद gold का price कम हो गया, और इन्हें बहुत बड़ा loss हो, इसके बाद अब बारी आई इनके third hedge fund की, ज best algorithms design किये गए, इस company renaissance technology के अंदर एक fund बनाया गया, जिसका नाम दिया गए medallion fund, और इस medallion fund के algorithm ने on an average 66.1% का annual return दिया, और investing की दुनिया के महरत ही, जैसे की George Soros, Steve Cohen और even की Warren Buffett से 3 गुना जादा return अचीव किया, और 30 सालों में 1988 से 2018 तक इस fund ने 105 billion dollars कमाई, जब साइमन्स को लगा कि उन्होंने बहुत पैसे कमा लिये हैं, तो उन्होंने अपनी wife के साथ एक foundation खोली, जिसका नाम था साइमन्स foundation, जिसका गोल है कि दुनिया की education और health को improve किया जाए, और आज भी billionaire Jims साइमन्स इस foundation पर काम करें हैं, अब हम मेंसे कहीं लोग सोच रहे ह और अभी medallion fund में सिर्फ renaissance के 300 employees के ही पैसे हैं, और medallion fund की वज़े से renaissance के 100 employees के पास 35 करोड से जादा रुपे इखठा हो चुके हैं, ओके, तो अब next argument जो traders दे सकते हैं, वो यह है कि चलो कम से कम एक चीज तो प्रूव हो गई है, कि human emotions के thinking का collectively एक pattern है, और इसलिए machine learning algorithms इ Anyways, jokes apart, अगर हमें ये समझना है कि हम trading में हमेशा क्यों नहीं successful हो सकते, या फिर medallion fund में बाहर के investors पैसे क्यों नहीं लगा सकते, इन दोनों सवालों को समझने के लिए हमें एक ही चीज समझनी होगी, trading versus investing, trading is a negative sum game, इस point को समझने के लिए हमें एक example लेते हैं, माल निजे कि आ अपनी फीस लेगा, आप लोगों को platform देने के लिए, अपना बजली का bill भनने के लिए और अपनी employees की फीस देने के लिए, so let's say कि वो 10,000 पे ले लेता है, table में अब अचे है 90,000 रुपे, अब जो भी winner होगा, उससे 90,000 रुपीज मिलेंगे, असली में इसमें भी government को tax देना पड़ेगा, but the point is कि कि किसी का winner बनने के लिए, किसी का loser होना ज़रूरी है, अब imagine किजे कि आप एक trader है, और आप सिर्फ बाकी traders के साथ ही नहीं, बलकि institutional traders जैसे की, James Simons की company, Renaissance Technology से भी compete कर रहे हैं, तो क्या आपको लगता है कि कोई trader, इन gigantic institutions को beat कर सकता है, आपको पता है कि Renaissance के one-third employees, PhD हैं, maths और science में, और हो सकता है कि आप ऐसे institutions के खिलाफ trade कर रहे हो, अब Renaissance का जो भी profit है, वो पैसे किसके हैं, obviously long term investors के नहीं हैं, क्योंकि वो तो share hold करके रखते हैं, इसलिए वो profit बाकी छोटे traders का हैं, जो की ingenious mathematicians को, अमीर से और अमीर बना रहे हैं, अब क्योंकि trading की game में एक winner के लिए, कोई ना कोई loser होना ज़रूरी है, इसलिए medallion fund भारी investors के लिए बंध है, क्योंकि सब अगर medallion में ही पैसे दे देंगे, तो हारेगा कौन, और obviously आप ये भी समझ गे होंगे कि medallion fund एक साथ बहुत से पैसे trade क्यों नहीं कर सकता, ये इसलिए है क्योंकि ब Warren Buffett और Charlie Munger से जब Jim Simons की return के बार में पूछा गया, तो उन्होंने क्या जवाब दिया, क्योंकि Jim Simons की medallion fund ने तो almost 66% का return अचीव किया था, जो कि Warren Buffett से तीन गुना जादा है, तो ये सवाल पूछने पर Charlie Munger और Warren Buffett ने कहा कि येस, Jim Simons और उनकी team बहुत intelligent है और rich है, लेक में long term investing में भी उनकी strategy काम नहीं करती, तो इस पूरी video की summary ये है कि अभी भी value investing is the best, take your time, value investing सीखो और company की value calculate करके, पैसे invest करो, ना कि uselessly trading करके, तो दोस्तों, अगर आपके किसी friend या family member को trading में बहुत interest है, या match पसंद नहीं है, तो ये video उसके साथ ज़रूर शेयर करें, ता कि argument भी हम उनके साथ share कर सकें, और hopefully उन्हें ठीक direction में ले जा सकें, अगर आप Index 1 पर एक free course देखना चाते हैं, तो वो हमने अपने दूसरे channel गीगल बिजनस में upload किया है, इसके अलावा आप हमारी गीगल application भी डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर 140 से जादा book summaries हिंदी में free में available हैं, जिससे आपके पास आपके competitor से जादा ideas होंगे, इस app में the intelligent investor और 1000 ways to make 1000 dollars जैसी book summaries भी available हैं, तो अगर आप interested हैं, तो गीगल आप और गीगल business YouTube channel का link हम description और first comment में दे देंगे, आप हमारा telegram channel भी join कर सकते हैं, ताकि हम आपको YouTube videos और extra videos आपके साथ share कर पाएं, जो हम YouTube channel में अप्लोड नहीं करते हैं, anyways दोस्तों, अगर आप ऐसी knowledgeable videos मिस्स नहीं करना चाहते हैं, तो subscribe करने के बाद bell का button दबाना मत भूलिएगा, आप comment करके ये भी बता सकते हैं कि आप next video किस topic पर चाहते हैं, जल्दी हम आप से दुबारा मिलेंगे, जैहिंद!